पूर पूर्णीमा करम परब पूर्व संध्या कारिक्रम दोस्तो जै जोहार जै शतिशगर जै जस्पूर दोस्तो आज हमारे जस्पूर में सामोही की पूर्व संध्या का कारिक्रम है जग है जस्पूर संगम चौक के बगल में चावल गुदाम है चावल गुदाम के ज़स्ट बगल में चीर बगीचा के एरियब है तो आंगनवाली केंद्र चीर बगीचा के ज़स्ट बगल में अखड़ा है देख सकते हैं काफी बड़ा अखड़ा है इस करम पूरो संध्या कारिकरम में उड़िशा सुंदर गड़ से आ रहे हैं पप्पू कुजूर जी जो की सरना गीत बहुत ही बेहतरीन आवाज में गाते हैं और भी अनेक गायक और कलाकार आ रहे हैं जो की करमागीति के माध्यम से यहां के युवाओं को रिजाएंगे नचाएंगे और जुमाएंगे एक आरकरम साम 6 बजे से रात के 10 बजे तक रहेगा उस बीच में आएं और सब मिल के करम संध्या का आनंद लेते हैं अभी सुबह के 10 बजे रहे हैं तो इस्टेप से यहां पे त्यारी चल रहा है पूरा स्टेज इधर बन गया है कुछ देर में साउंड सीष्टम भी आ जाएगा जस्पूर के महराजा चोक में लेक्षी लगा हुआ देख सकते हैं आदिवासी परंपरा के पूर्वजों की पूर्णी परथा स्वासासन बेवस्था राजी पढ़ा एवं सरना प्राथना सभा बेवस्था धुमकूरिया के तहत करम पूर संध्या करम परब कुवर पूर्णी मा के उपलच में 16-17 अक्टुमबर दोहजार चोबी सी वह देख सकते हैं यहां पर भी करम परब कुवर पूर्णी मा करम पूर संध्या की बहुत बड़ी फ्रैक्षी लगी हुई है जस्पूर के महराजा चोग में जयंग से पिंड़ेन जैसपूर के बचिषण टो maar अगर एक जासपूर के बचिषण से आते हैं तो बजार नान होते हुए चीरबगी क्या खड़ा मेरे पहुच सकते हैं यह जासपूर का बजा डान अगर बजच्टें साइट से आते हैं तो यह वाला रास्ता है यह दर्बाई टूली जाने वाला रास्ता इसी रास्ते में आना है उसके बाद यहां पर एक सरना जंडा मिलेगा उसके जश्ट राइट में मुड़ जाना है और यह रहा खड़ा यहां पर एक आरकरव है अगर आप जस्पूर के संगम चौक साइट से आएंगे तो संगम चौक यह है दर्बारी टूली का संगम चौक संगम चौक से अपने को आना है जस्पूर बशी स्टेंड साइट यह देख सकते हैं यह रास्ता है यह रोड है इस रोड में नहीं जाना है अपने को जाना है बस्टेंड साइड और यहां पर एक धलान मिलेगा इस डलान से नीचे उतरना है इसके वाद इस संगम चौक से आएंगे तो बाया मूर जाना है आपे और ए रहा अखड़ा दोस्तो एक आरिकरम राजी पढ़ाय वहम सरना प्राथना सभा के द्वारा आयोजीति किया जा रहा है दोस्तो एक आरिकरम कुवर पूर्णिमा करम परब का पूर्ण संध्या का कारिकरम जस्पूर के डिपू बगीचा में करना था लेकिन किसी कारणवस वहां से इस्थांतरित कर जस्पूर के चीर बगीचा अखड़ा में किया जा रहा है सामोहिक करम परब जस्पूर के डिपू बगीचा में ही 17 तारिक को है याने की कल तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आदिवासी वेस्भूसा में आए और यह करम परब पूर्वसंध्या मनाते हैं टाइम याद रखें साम 6 बजे से रात 10 बजे तक